श्री किष्ण भगवान जित्या क्यूं किया जाता है श्री किष्ण भगवान ने उत्रा के बच्चे को गर्व में जीवित किया था वही दिन से आस्मन मास से किष्ण पच्च की अश्टमी से तब से संतान की लंबी आयू की कामना के लिए जीवित पुत्र का रच्चा के लिए जाने लगा और मानेता यह है कि महिलाओं पुरी बीधी से यह बच्च रखता है उसके बच्चे पर स्री कृष्ण की विशेश किर्पा बरस्ती है इस बच्च को रखने से संतान की लंबी आयू हो बढ़ती है और निरोग और सुखी रहता है इसलिए जीवित्या बच्च जरूर करना चाहिए और लोग करते हैं चलिए जित्या कथा आरम करते हैं एक बार नैमी सरन के निवासी रिशियों ने संसार के कल्यान कल्यान अर्थ सुत्जी से पूछा है सुत्र कारल कली का में लोगों के बाल किस तर से दिरगायों होंगे इसो कहिए सुत्जी बोले जो अपर का अंत और कल्यों का अरम था उसी समय बहुत सी सोका कूल इस्तिरिया ने आपस में सलाह की क्या इस कली में माता के जीवित रहनते पूत्रे मर जाएंगे जब वे आपस में कुछ निर्ने नहीं कर सकी तब गौतम जी के पास पहुचने के लिए गई जब उसके पास से पहुची तो उसे समय गौतम जी आनंद के साथ वैठे थे उसी के सामने जाकर उन्होंने मस्तक जुकाकर पर नाम किया और दत्मद्र इस्त्रियों ने पूछा है प्रभू इस कल्यूग में लोगों के पुत्र किस तरह से जीवित रहेंगे इसके लिए कोई ब्रत या तब हो तो किरपा करके बताए इस तरह उनकी बात सुनकर गौतम जी बोले आपको मैं यही बात कहाँगा जो मैंने पहले से सुन रखी है गौतम जी ने कहा जब महा भारत युद का अंत हो गया और पुत्र असर्व तथा आमा के द्वारा अपने बेटे को मारा देखकर तब पांडव बड़े दुखी हुए तो पुत्र के सोक से ब्याकूल होकर द्रोपती अपनी सक्खियों के साथ ब्रह्मन सेष्ट धाम में के प अम्य के पास गए और उसने धौम्यों से कहा हे भी प्रेद्र कौन सा उपाय करने से बच्चे दिरिखायों हो सकते हैं किरपा करके ठीक ठीक कहिए धौम्य बोले सत्य गुन से सत्वचन बोलने वाला सत्य चारन करने वाला सम्दर्ष्षी के जन्म और कूल के बास पुछने लगे राजा ने कहा मेरी माता का नाम है सब्या और मेरे पिता का नाम साली बाहन है सुरे बंस में मेरा जन्म हुआ है और जी मूतवाहन मेरा नाम है राजा की दयालता देकर गरूर ने कहा है महाभाग तुमने मन में जो भिलासा हो वह घर मांगो राजा ने कहा है पच्छी राज यदि आप मुझे बर दे रहे हैं तो बर दिजिये कि आपने अब तक जिन प्र हो जाएं हे स्वामनी अपने आफ से आप यहां बालकों को न ले न खाएं और कोई ऐसा उपाय करें कि जहां वह उत्पन हो वे लोग बहुत दिनों तक जिवित रहें धौम्य ने कहा कि पच्छी राज गरूर राजा को बरदान देकर स्वय अम्रित के लिए नाग लोग चले वहां से अम्रित लाकर उन होने उन मरे मनुश्यों को हडियों पर बरसाया ऐसा करने से सब लोग जिवित हो गये गिस्ट के जिन को किसी पहले गरूर ने खाया था राजा के त्याग और गरूर की किरपात से वहां वालों का बहुत कह्ष्ट हो दूर हो गया उस समय राजा के सरीर की सोभा दूनी हो गई थी राजा को द्यालुता देखकर गरूर ने फिर कहा मैं संतान के कल्लान अर्थ एक और बरदान दूंगा आज आज शीवन कृष्ण सत्मी के रहीत सुभ अस्टमीती थी है आज ही तुम ने यहां की प्रजा को जीवित दान दिया है हे वस्त सब अबसे यह दिन भ्रमभाव हो गया है जो मूर्ती भेदिक से बीविध नामों से विख्यात है वही वही तर लोक्य से पूजित दूर्गा अम्रित प्राप्त करने के अर्थ में जीवत पूत्तर का कहा लाइती है जो इस तिथी को जो इस जीवित पूत्र का और कुछ की आकरिती बनाकर तुम्हारी पुजान करेगी तो दिनों दिन उनका सुभ्याग बढ़ेगा और बंस की भी बढ़ती होगी होती रहेगी हे महाभागे इस विचार करने की भी अवसक्ता नहीं हे राजान स्रहित और उदय आर्ति थी कि अठ्मी को ब्रत करें यानि सब्तमी बीद्र अस्ट में जिस दिन हो उस दिन ब्रत न करें सुख अस्टमी को ब्रत करें और नौमी को पान करें यदि इस पर धान न दिया गया तो फल नस्ट हो ही जाएगा और सो भ्यागत को तो वस्य नस्ट हो जाएगा जी मुत वाहन को इस तरह का बर्दान देकर घुर्बै कुंठ धाम को चले गए और राजा की अपनी पत्नी के साथ अपने नगर को बापस चले आए धौम्य दोलब्रत तुमको बताया है इस ब्रत को करने से बच्चे दीर्गाईयों होते हैं यह देवी तुम ही पूर्वोत्रम विधी से यह ब्रत और दुर्गाजी का पुजन करो तो तुम्हें अभिलास से फल प्राप्त होगा मुनिराज धौमे के बास सुनकर द्रोपदी के हिर्दे में एक परकार का कौतु हल पन्हुआ और फूर वासनी स्तिरियों को भुला कर उ पो तम ने कहा या नुवर्ट और इसके प्रभावस को किसी को एक इनी सुनली और अपनी शकी सियारनी को बत लाया इसके बाद पीपल ब्रीच की साखा पर बैठकर उस चिल्णी ने और उस व्रीच के खोते में बैठकर सिपार ने भी भरत किया फिर वह सी किसी उत्तम ब्रह्मन के मुह से कथा सुन आई और पीपल के खोते में बैठ गए अपनी सखी को सुनाया सियार्णी निया आधी कथा सुनी थी कि उसे भुख लग गई और उसी समय सब से भड़े हुए समसान में पहुंची वहां उसके इच्छा भड मास का भोजन किया और चि साले में गई और वहां गौ का दूध पिया इस तरह से नौमी को उसने पारण किया कुछ दिन बाद वे दोनों मर गई और योध्याक में किसी धनी व्यपारी के घर जनम संयोग से उन दोनों को जनम एक ही घर में हुआ जिससे सी यार्णी ने जैस्ट हुई और छोटी वे पत्य अगनी के सामने विदी पुर्वक ब्याही गई पुजोन जनमें एक फल से वहां मिरी नैनी राजनी हुई जिसी किसी को संतान को उत्पन करती वह मर जाती और पुर्वजन की बातों को स्मरन करने वाली मंत्री की पत्नी ने अस्ट बसू उनको दिस्ट तेज अस्वी आठ बेटी को उत्पन किये और सभी जीवित रह गये अपनी बहन के पुत्र को जीवत देकर स्या बस राजपत्नीक ने अपने स्वामी से कहा कि तुम मुझे जीवित रखना चाहते हो तो इस मंत्री को मंत्री के भी पुत्रों को उसी जगह भेज़ दो जहां मेरे बेटे हैं थाथे ने मार डालो यह सुनकर राजा ने उन मंत्री को पुत्रों को मानने के लिए कहा परकार से उधो किया पर मंत्री पत्री पत्री ने पिटारी उन्हीं की माता मंत्री पत्री के पास भेज दिया किन्तों वे आठों सिर्व बेस्किमिती वाहर आज हो गए और भले चंगे वे आठों लड़के अपनी माता के पास बापस चले गए उनकी जीवित देखकर राजपत्री इनको बड़ा बिस में हुआ अन्त में व अन्त तुमने कौंसा ब्रें मरे जाने पर भी तुम्हारे नहीं मरते इस पर मंतिकी पत्नी कहा फुर्वजन में में उन्सक्रीजिड को तुमने ब्रत के नियम को हली भाती पालन नहीं किया था और मैंने किया इसी दोस में वह वहीं तुम्हारे बेटे नहीं जीते हैं जो राज रानी अब भी तुम उस जीवित पुत्र ब्रत को करो तो तुम्हारे बेटे दिरखाईयों होंगे मैं तुम्हें सच कह रही हूँ उसके कथा सुना कथा नुसार रानी के ब्रत किया तभी उसके कोई पेटे सुन्दर और दिरखाईयों होकर बड़े बड़े राजा हुए सुजी कहते हैं सब परकार का अनंद देने वाले मैंने यहां दिव्य ब्रत बतलाया इस्तरी चीरण जीविनी संतान चाहती हो तो विधी पुर्व के ब्रत करे इस पंडित शिरी देव नारायन पाठे कृती भासती का सहीत जीवित पुत्र ब्रत कता ओम जय जय दी सहरे श्वामी जय जय दी सहरे भट जनों के संकत दास जनों के संकत छल में दूर करे ओम जय जय दी सहरे श्वामी जय जय दी सहरे जो धावे फले पावे विन से मने का सुखा संपती घरे आवे अस्टे मीटे तने का ओम जय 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 दी सहरे श्वामी जय जय दी सहरे जो धावे फले पावे दूखे विन से मने का सुखा संपती घरे आवे अस्टे मीटे तने का ओम जय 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 दी सहरे श्वामी जय जय दी सहरे जय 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 दी सहरे जो के संपती घरे आवे विन से मीटे तने का मात पिता तुमे मेरे शर्ण गए हुए किसी की ओम जय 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 दी सहरे तुम पूरन पढ़ मात्मा तुम में अंतर आमी पाड़े भ्रह्मापड मेशवर तुम सब के स्वामी ओम जय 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 गदी सहरे श्वामी जय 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 दी विदी मिलो दया मैं तुम्हे को मैं कुम्हे ती दीन बंदू दुखे अलता तुम्हे भगवन मेरे अपने हाथ उठाओ द्वार पडाही तेरे उम्जय जग दी सहरे विसे विकार मिटाओ पापहरो देवा प्रवुफा पहरो देवा गर्दा भक्ति बेराओ शंतन की सेवा उम्जय जग दी सहरे तन मन धन सब कुछ है तेरा तुझे को अरपन लागे क्या मेरा उम्जय जग दी सहरे स्वामी जग फ्रेभक्त जनों के संकत दास जनों के संकत छन में दूर करें उम्जय जग दी सहरे स्वामी जग दी सहरे एक बार बोलिए देवी दुरगा कीजे